Do you remember this scene from Avatar? This is called dhik pranayam. Dhik का मतलब होता है लंबे देर तक, लॉंगर. तो dhik pranayam में हम कोशिश करते हैं कि जितनी सांस है वो जादा से जादा हम फिल कर सके अपने लंग्स में और देर तक उसे रखे और उसके बाद एक्जेल करें. यह एक simple और effective exercise है जो आपके लंग्स की capacity को बढ़ाता है, आपके respiratory system को strong रखता है, आपकी overall health का ख्याल रखता है और anxiety और fear को दूर करता है. तो इसका order क्या है, पहले जब हम सांस लेंगे तो आपकी abdomen फिल होगा, फिर आपकी chest फिल होगी, फिर आपका nose तक आप फील होगा कि आपने बहुत जब सांस ले ली है, फिर आप जब इसको release करेंगे, तो reverse order में यह exhale होता जाएगा. तो पहले हम सांस लेंगे. And now I'll release. It's simple, if you'll do it regularly, आपको यह समझ में आ जाएगा कि यह order किस तरीके से चलता है, आप इसे पहले बिल्कुल दीरे धीरे शुरू करें, शुरुआत में आप इसे अराम से प्यार से करें, और आइस्ता आपको इसमें सब समझ में आ जाएगा कि इसे किप्टी दे तक कैसे और किस अरीके से पैक्टिस करना है.